Rajasthan विधानसभा चुनाव आने ही वाले हैं और इसीलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं राजस्थान की 200 विधानसभाओं का पूरा पूरा रिपोर्ट कार्ड, जिसमें हम आपको सिलसिलेवार बताएंगे हर विधानसभा क्षेत्र का इतिहास, कौन होगा 2023 में वहां से दावेदार, क्या है वहां का जातिगत समीकरण और क्या है उस क्षेत्र की भौगोलिक स्थिति। तो सब कुछ जानने के लिए जुड़ रही है हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad। Rajasthan का कोटा शहर जो आईआईटी, नीट की कोचिंग और कोटा स्टोन के लिए देश भर में मशहूर है, वहीं कोटा के उत्तर विधानसभा सीट की आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जो कि राजनीतिक दृष्टिकोण से ज्यादा महत्व रखती है। इस सीट से निकलने वाले अधिकतर एमएलए प्रदेश भर में पहचान बना चुके हैं। और वर्तमान की बात करें तो राजस्थान में कांग्रेस के दूसरे सबसे बड़े नेता शांति धारीवाल इसी सीट से विधायक हैं। माना जाता है कि हर बार चुनाव के साथ साथ विधायक का चेहरा भी यहां पर बदल जाता है। कोटा उत्तर की ये सीट एक सामान्य सीट है, जहां पर पचहत्तर दशमलव एक तीन प्रतिशत हिस्सा ग्रामीण है तो चौबीस दशमलव आठ सात प्रतिशत हिस्सा शहरी। ये सीट मुस्लिम बाहुल्य सीट है, जहां पचपन हजार तक मुस्लिम वोटर्स हैं। इसके बाद ओबीसी पैंतालीस हजार हैं, एसटी पैंतीस हजार हैं और एससी भी इसी के आसपास हैं। अब अगर इस सीट के चुनाव के इतिहास की बात करें तो 2008 के चुनाव में बीजेपी की तरफ से सीट के उम्मीदवार सुमन श्रृंगी ने चुनाव लड़ा तो कांग्रेस की तरफ से शांति धारीवाल मैदान में उतरे, जहां धारीवाल ने बीजेपी की सुमन को 21,731 वोटों से हराया। 2013 में कांग्रेस की तरफ से शांति धारीवाल मैदान में थे तो वहां बीजेपी की तरफ से प्रहलाद गुंजल मैदान में उतरे, जहां बीजेपी के प्रहलाद गुंजल ने शांति धारीवाल को 14,861 वोटों से मात दी। 2018 की बात करें तो कांग्रेस की तरफ से एक बार फिर से शांति धारीवाल को टिकट दिया गया और मैदान में उतारा गया, जिसमें शांति धारीवाल ने बीजेपी के उम्मीदवार नेता प्रहलाद गुंजल को 17,945 वोटों से हराया। कोटा की उत्तर सीट पर कांग्रेस ने तीनों बार शांति धारीवाल के नाम की बाजी खेली तो बीजेपी ने एक बार हार चुके उम्मीदवार को मैदान में वापस नहीं उतारा, मगर इस बार बीजेपी की तरफ से प्रहलाद गुंजल कांग्रेस के खिलाफ मैदान में उतरे। इस बार ये सीट कांग्रेस के लिए चर्चा का विषय बनी हुई है। बताया जा रहा है कि इस बार शांति धारीवाल चुनाव ना लड़के अपने बेटे अमित धारीवाल को टिकट दिलवाएंगे। अब ये जिम्मेदारी आला कमान पे है कि वो कांग्रेस की तरफ से किसको टिकट देती है और अगर अमित धारीवाल को टिकट मिलता है तो क्या वो अपने पिता की तरह इस सीट पर कब्जा कायम रख पाने में सक्षम होंगे या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और जो भी अपडेट होगा आप तक पहुंचाएगा rajasthan samvad। अगर आप इस विधानसभा क्षेत्र से आते हैं और देख रहे हैं ये वीडियो तो आप भी हमें बता दीजिए वहां के हालचाल, जो भी अपडेट है सब कुछ लिख डालिए कमेंट बॉक्स में। कैसी लगी वीडियो ये भी बताइएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ना भूलेगा। और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad। नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी?
टीवी पर आपको कितनों ने देखा, ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल rajasthan samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।